छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटू सो मेरो मदन गोपाल, छोटू सो मेरो मदन गोपाल।
भारत में गौ को गाय माता माना जाता है। गौ की उपयोगिता I think सबको पता ही है। तो गाय माता हर तरह से लोगों के लिए लाभदायक है, चाहे वो दूध हो चाहे वो गोबर हो। पर एक ऐसी जगह पे हम आए हैं जहाँ पर गौ मूत्र, गौ के बछड़े का मूत्र को लोगों के आँखों में डाला जा रहा है और उसका फ़ायदा भी लोग देख पा रहे हैं। आइए बात करते हैं यहाँ के प्रबंधकों से और उसके बारे में, ड्रॉप के बारे में जानते हैं और ये बताएंगे हमें कि क्या उससे फ़ायदा मिलता है और कहाँ से ये आइडिया इनके दिमाग में आया। सर आपका नाम?
मेरा नाम विनोद कुमार जी, गौरी शंकर सेवा दल से मैं वाइस प्रेसिडेंट जी। तो आपको पता है कि पिछले आठ वर्षों से जो गौरी शंकर सेवा दल है, ये पैंतालीस की गौशाला जो सुचारू रूप से इसकी सेवा जो है एक हज़ार पचास गायें हैं यहाँ पर, और ये सभी दानी सज्जनों के माध्यम से ही इसका हम संचालन कर रहे हैं। सरकार का इसमें सब दानी सज्जनों का ही सहयोग है। तो हमें Rajiv Dixit जी की एक ना काफ़ी पुरानी वीडियो है, आज से दस साल पंद्रह साल पुरानी है, उसमें बताया गया है कि अगर आप देसी गौ माता की बछिया, जो देसी गौ माता की बछड़ी है, उसका आप गौमूत्र लेंगे और उसको आठ लेयर कॉटन के कपड़े में छानेंगे, उसके बाद उसको सीधा आप अपनी आंखों में, और उसकी दो घंटे की वैलिडिटी बताई गई है उसमें कि वो दो घंटे के लिए उसमें जितने भी आपके लाभदायक पदार्थ हैं वो दो घंटे ही उसमें काम करते हैं। तो यहाँ पर जैसे आपको पता है कि ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, तो बच्चों में बड़ी दिक्कतें आ रही। हमारे पास कई लोग आए वो वीडियो देख के जी कि हमें आप गौमूत्र उपलब्ध करवा दीजिए, बछिया का जी हमने देखा है जी बच्चों के आँखों के चश्मे उतर जाते हैं वीडियो देख के।
तो पहले लोगों ने शुरुआत करी थी आपके पास आके?
हाँ, हमारे यहाँ पे पहले काफ़ी लोग आते थे, लेकिन हम भी डरते थे, थोड़ा नाजुक काम है, आँखों का मामला है। तो उसमें हमारे एक मित्र हैं जो हाई कोर्ट से हैं, वो यहाँ आए, उनको ग्लूकोमा की दिक्कत थी उनकी आँखों में, तो उन्होंने बताया कि भैया मैं थोड़ा ये करना चाहता हूँ, तो आप इसको हमें डेली उपलब्ध करवा देंगे। तो हमने उनको उपलब्ध करवाना शुरू किया। उसके दो दिन बाद हमने खुद भी, मैंने कहा हम अपने आप पे भी इसको डालते हैं कि मेरे को कोई ऐसी दिक्कत नहीं थी, लेकिन मेरी आंखों में लाली थी, लाला लालपन था। तो उसके और हमारे सुमित शर्मा जी हैं, वो यहाँ चेयरमैन हैं गौशाला के, वो हो गए, हमारे लाखीराम पंडित जी हैं। तो हमारे यहाँ जितने गौशाला के लोग हैं, दस बारह लोग हैं जितने भी हमारे यहाँ पे सेवादार हैं, तो उन्होंने धीरे धीरे देखा देखी में सबने डालना शुरू किया और उसका हमें अपने आप पे महसूस हो रहा है कि हमें बहुत ज़्यादा लाभ है। उन्हें जैसे कि लग रहा था कि पहले आंखों पे कोई दबाव बन रहा है, कोई आंखों में दर्द है या कोई ऐसा, तो अब उनको जो भी डाल रहे हैं उनके हमसे यही सुनने में यही आ रहा है कि हमें बहुत ज़्यादा पहले से कुछ लाभ है।
ये हमारे मित्र हैं, तो इनसे भी आप वो बत-, बताएंगे कि ये कितना समय से ये उपयोग कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा लाभ है हमें।
चलिए हम आगे बढ़ते हैं और सर आप बताइए, पहले आपका नाम बताइएगा।
मेरा नाम सुशील गुप्ता है जी।
सर आपको क्या समस्या थी आंखों से लेकर और कितने समय से ये ड्रॉप आप डाल रहे हैं?
मैं पंद्रह जून से डाल रहा हूँ जी।
क्या समस्या थी?
मेरे को ग्लूकोमा की प्रॉब्लम है, आंखें लाल भी मेरी रहती थी, आँखों में पानी आता था, तो मेरी आँखों की जो जो लाल रहती थी वो ठीक हो गई है, पानी आना बंद हो गया आँखों में।
जी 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 ठीक है जी।
तो ग्लूकोमा का अभी कोई खास इतनी इम्प्रूवमेंट आई नहीं है, तो नवंबर में मैंने करवाना है टेस्ट, उसमें मैं कंफर्म कर पाऊँगा कि मुझे कितना इससे फ़ायदा हुआ।
आप
अभी मेरे को मैं कुछ नहीं कह पाऊँगा इतना ज़्यादा इसके बारे में, ग्लूकोमा के ऊपर नहीं कुछ कह पाऊँगा। बाकी मेरी जो आँखों की प्रॉब्लम थी ऑलमोस्ट दो या तीन जितनी थी वो ठीक हो गई है।
तो रेगुलर आने वाले लोग ही इसका उपयोग कर रहे हैं या कोई दूर से भी आ रहा है Chandigarh के आसपास के एरिया?
ऐसा है जी, अभी तो जैसे कि थोड़ा बहुत ही पता लगा है और अभी आपके माध्यम से जैसे पता लगेगा तो काफ़ी दूर से भी दुनिया आएगी और जो भी आ रहा है वो स्वस्थ है। अभी हमारी आंखें पहले के मुकाबले उनको कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ में राहत मिल रही है।
जब ये ड्रॉप डालते हैं, हमने अभी देखा चित्रों में कि आपने भी अपनी आंखों में ड्रॉप डलवाया, तो लोगों के अंदर कहीं ना कहीं दिमाग में रहता है कि कैसा आभास रहता होगा, जलन नहीं होती, क्या होता है, मतलब क्या लगता है जब ड्रॉप डलता है, तो उसके बारे में बताइए कैसा फील होता है?
जैसे शुरुआत में आप देखेंगे कोई भी डलवाता है तो दूसरे को लगता है यार आंखों में जैसे हम कोई दवाई डालते हैं तो बहुत लगती है आंखों में, तो ये भी लगता होगा, तो ये ऐसा नहीं है।
बरिंदर।
क्या समस्या थी आंखों से रिलेटेड आपको पहले?
सर मेरे जैसे चश्मा लगा हुआ था वो और जैसे आंखों में थोड़ी स्वेलिंग वगैरह होती थी और पानी जाता जैसे आंख से मतलब कि, तो जब से मैं ये डालने लगा हूँ तो उससे मेरे को ये प्रॉब्लम नहीं है, मतलब कि मैंने इसका ठीक हूँ, मतलब कि फ़र्क लगता है खुद में।
और कोई भी समस्या थी आंखों से रिलेटेड आपको पहले?
नहीं, पहले तो जैसे मेरा बचपन में जैसे हुआ था ना, चोट लगी थी वो, तो मेरा पीजे से ट्रीटमेंट चल रहा था, वहाँ से तो कंटिन्यू चल ही रहा, जैसे रूटीन चेकअप लिए जाता था।
कितना समय हो गया इसको?
हाँ, चोट को, चोट को तो मतलब कि हो गया दस पंद्रह साल हो गए, मतलब कि काफ़ी पुरानी बात है। तो वहाँ से तो चल ही रहा था मतलब कि ट्रीटमेंट, तो मैंने देखा Rajiv Dixit की वीडियो, तो मैंने मेरे को लगा ये भी यूज़ करके देखना जिससे कोई कोई साइड इफेक्ट है नहीं। तो मैंने फिर यहाँ पर आके बाद मतलब इनको यहाँ पर बताया ऐसे, तो फिर मैंने शुरू किया, मतलब कि फ़र्क लग रहा है मेरे को काफ़ी अपने को।
कैसे यूज़ करते हैं आप इसको?
कुछ नहीं, डेली शाम को जैसे आते हैं ड्रॉप्स डालते हैं, जैसे मतलब कि ड्रॉपर्स दो दो ड्रॉप्स डालते हैं मतलब।
तो आइए हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर मौजूद हैं यहाँ के पंडित जी लाखी राम जी, इनसे बात करते हैं।
हमारे सनातन धर्म में सबसे पहले गाय विश्व की माता है, गाओ विश्व की मात्रा। हम समस्त समस्त भारत गा माता के संतान है और गाय के गोबर से या गौ मूत्र से अनेक अनेक बीमारियाँ ठीक हो जाती है। जैसे कि खुद मैंने भी यहाँ पे एक महीने से आँखों में डालना शुरू किया है। इसमें मेरे को जैसे ज़ीरो पॉइंट का चश्मा लगा था वो उतर गया है। यहाँ पे रोज़ डला रहा हूँ तो इससे मुझे फ़ायदा हुआ है और बाकी लोगों को फ़ायदा हो रहा है।
जैसा कि पंडित जी ने और यहाँ मौजूद कई लोगों ने बताया कि ये जो गौ मात्रा माता का मूत्र है ये बहुत ही बेनिफिशियल है, लोगों के लिए बहुत ही लाभदायक है। इससे कई लोगों को इससे फ़ायदा मिला है, चाहे वो बच्चे हों, बुज़ुर्ग हों, और कई तरह की बीमारियाँ, आँखों की बीमारियाँ, जैसे कि भाई साहब ने अभी बताया कि आँखों की कई बीमारियाँ जिनका इलाज बहुत ही कम पाया जाता है, उसको भी कहीं ना कहीं ये नुस्खा ख़त्म करता है। कैमरा पर्सन दीपक के साथ राहुल तिवारी, Arth Parkash न्यूज़, Chandigarh.
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।